आज हम बनाएंगे बहुत एजी शाही टोस्ट रेसिपी तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम तवी पर घी डालेंगे दो चमच घी डालेंगे और दो तिन चमच हम इसमें शुगर डाल देंगे उसके बाद हम गी और शुगर को अच्छे से मिलाएंगे हम इसमें अपने दोनो प्रेट सलाइस अच्छे से रख देंगे और उनके उपर की तरफ भी हम गी लगा लेंगे और थोड़ा शुगर डाल देंगे जब प्रेट सलाइस हमारे नीचे से गॉलडन हो जाएंगे तो हम इंको पलट लेंगे और दूसरी तरफ से भी हम इन्हें golden कर लेंगे आप इन्हें ध्यान से पलट येगा क्योंकि चाशनी जो होती है वो गरम के बहुत जादा गरम हो जाती है और आपका हाथ बिजल सकता है अब मैंने इनको पलट पलट कर दोनों तरफ से सेख लिया है और ये दोनों तरफ से golden brown हो गए है अब मैं इन पर coconut powder डालूँगी आप इनको किसी भी तरह से गानिश कर सकते हो coconut powder डालने के बाद मैं इस पर मलाई डालूँगी जो हमारे घर की fresh मलाई होती है आप इस पर रबड़ी भी डाल सकते हो मलाई डालने के बाद मैं इस पर अपने nuts ये dry fruits डाल दूँगी देखिए लग रही है न बहुत टेस्टी अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को एक लाइक कर दीजिए